हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में एक धमाकेदार कंपनी को, स्टॉक्स को कवर कर रहा हूं। इसको हमें पोर्टफोलियो में जगह देना चाहिए अगर अभी तक नहीं दिए तो, ठीक है। और बहुत सारे इन्वेस्टर शायद इस कंपनी को फर्स्ट टाइम भी देख रहे होंगे, लेकिन इसने अपने शेयर होल्डर को बहुत पैसा बना के दिया है, ठीक है। और फंडामेंटल कंडीशन आप लोगों को मैं दिखाऊंगा और आप लोगों को खुद पता चल जाएगा कि ये मैं कंपनी आपको क्यों अपडेट कर रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मार्केट देख लेते हैं। देखिए मार्केट अभी क्या कर रहा है, हल्के से प्रेशर में ट्रेड कर रहा है। मार्केट ने यहाँ पर लो लगाया था 18,220 का, ठीक है, और अब रिकवर करके 20-30 पॉइंट अभी ऊपर चले गया। अब देखिए आज फ्राइडे है और फ्राइडे को ब्लैक फ्राइडे बोला जाता है। अब देखते हैं दोस्तों क्या होता है मार्केट का। अब मार्केट गिरावट देते देते दोस्तों 18,200 के करीब आ गया। ऐसा ना हो कि 18,000 के नीचे आ जाए, क्योंकि उम्मीद मार्केट से बहुत है कि इस लेवल के ऊपर रहेगा तभी वो एक कंफर्टेबल जोन में रहेगा। अब देखते हैं आगे क्या होता है। जैसा भी अपडेट आता है हम फटाफट से आपको कवर करेंगे। तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए सबसे पहले स्टॉक का परफॉर्मेंस दिखाता हूँ आज का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक आज पौने दो परसेंट की तेजी के साथ 710 पे ट्रेड कर रहा है। प्रीवियस क्लोज था छः सौ संतानवे रुपये पचास पैसे, ओपन होता है 701, हाई लगाता है सात सौ बारह रुपये पचहत्तर पैसे और लो लगाता है छः सौ चौरासी रुपये पंद्रह पैसे, ठीक है। उसके साथ ही आप यहाँ पर देखिए बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो काफ़ी बढ़िया है। अब देखिए 5 दिन में स्टॉक में गिरावट है, एक महीने में भी गिरावट है, छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो छः महीने में सात परसेंट की तेज़ी है। एक साल की अगर मैं बात करता हूँ तो एक साल में पंद्रह परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी है, ठीक है। पाँच साल की मैं बात करता हूँ, मतलब पाँच साल में एक सौ अस्सी परसेंट दोस्तों यहाँ पर पैसा बना के दिया है अपने शेयर होल्डर को। पाँच साल पहले आप देख सकते हैं वो किस प्राइस पे ट्रेड कर रहा था, उसके भी काफ़ी नीचे आया था। यहाँ पर देखिए अगर मैं यहाँ से कंपेयर करता हूँ, जब दोस्तों लॉकडाउन लगा था, लॉकडाउन के कारण पूरा मार्केट क्रैश हुआ था ना, ये स्टॉक सौ सवा सौ रुपये पे आ गया था। तो यहाँ से यहाँ तक अगर मैं लगाता हूँ तो तीन सौ परसेंट का रिटर्न दे दिया है, मतलब तीन सौ परसेंट पैसा बना दिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूँ तो ओवरऑल में आपको क्या दिख रहा है, देखिए कंपनी मार्केट में कितने रुपए के प्राइस पे आई थी, ठीक है, और अभी कितने रुपए के प्राइस पे चल रही है, ध्यान से देखिए, ठीक है, क्योंकि एक बड़ी कंपनी है इसी इंडस्ट्री की, उससे इस कंपनी को मैं कंपेयर करने वाला हूँ आगे, ठीक है। इसने तेरह हज़ार तेरह हज़ार तीन सौ परसेंट का पैसा बना के दिया है, ठीक है। अब देखिए दो हज़ार यहाँ पर आठ में मार्केट क्रैश हुआ था, उसके साथ ही ये कंपनी कहाँ पर आ गई थी 2009 में, आप देख सकते हैं 2009 में ये कंपनी मतलब वही पाँच छः रुपये पे आ गई थी। यहाँ से शुरुआत की थी जब मार्केट 2008 में भी क्रैश हुआ था, तब भी दोस्तों ये कंपनी का जो शेयर का प्राइस था उतना था जितना ये कंपनी मार्केट में आई थी, ठीक है। और एक और कंपनी जो है, ठीक है, जो इससे बड़ी है थोड़ी सी, इससे काफ़ी बड़ी है, थोड़ी नहीं काफ़ी बड़ी कंपनी है, वो भी दोस्तों पाँच रुपये से आई थी, यहाँ पर भी वो पाँच रुपये ही थी, लेकिन आज वो बहुत बड़ी हो गई है, ठीक है। तो एक्सपेक्टेशन ये किया जा रहा है कि ये कंपनी भी बहुत जल्दी उतनी बड़ी हो सकती है, ठीक है। तो हम किस कंपनी की बात करें ये तो मैं आगे आपको बताऊंगा। अब इस कंपनी के हम फंडामेंटल कंडीशन देखते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कंपनी का जो अभी करंट की स्थिति में मार्केट कैप है वो है अट्ठावन हज़ार तीन सौ पैंतालीस का। पीई अर्निंग रेशो पच्चीस का है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय देखिए नौ दशमलव तीन चार परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी बीस दशमलव दो परसेंट, फेस वैल्यू दो रुपये की है, डिविडेंड डील भी बहुत बढ़िया है। साथ में मूविंग एवरेज की अगर मैं बात करता हूं तो देखिए पचास दिन का मूविंग एवरेज लगा है, दो सौ दिन का मूविंग एवरेज लगा है, ठीक है। तो पचास दिन का मूविंग एवरेज को अभी स्टॉक ब्रेकडाउन देके दोस्तों दो सौ दिन के मूविंग एवरेज का सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सपोर्ट लेने के बाद रिकवरी की कोशिश भी कर रहा है। तो स्टॉक है ना साढ़े सात सौ के ऊपर जाएगा ना जब ये पचास दिन के मूविंग एवरेज को भी ब्रेक कर देगा। आप देखते हैं आगे क्या होता है। और ये कंपनी का जो सी ए जी आर का ग्रोथ है, ठीक है, लास्ट पाँच साल में आप देख सकते हैं साढ़े चौबीस परसेंट का है, ठीक है। इसके साथ ही कंपनी का क्वार्टरली वाइज परफॉर्मेंस अगर मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए सितंबर क्यू में कंपनी ने तीन हज़ार करोड़ की सेल्स की, मतलब तीन हज़ार करोड़ का रेवेन्यू निकाला, ठीक है। अभी तक का सबसे ज़्यादा क्यू वन क्यू भी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी। अब नेट प्रॉफिट देखते हैं। देखिए नेट प्रॉफिट कंपनी का बहुत कम रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी और क्यू वन क्यू बेसिस पे भी, मात्र पाँच सौ छत्तीस करोड़ ही, वो सॉरी पाँच सौ तिरसठ करोड़ ही रहा है, ठीक है। अभी क्यों रहा है ये मैं आगे आपको बताऊंगा। सालाना तौर का परफॉर्मेंस देखिए कि सालाना तौर पे कंपनी का रेवेन्यू कैसा बढ़ रहा है। दो हज़ार तेरह में मात्र पच्चीस सौ करोड़ का था, आज दस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू हो गया, ठीक है। नेट प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो पूरे साल भर में तीन सौ करोड़ का निकाला था, अब कंपनी बाईस सौ करोड़ का निकाल रही है। यहाँ तीन डिजिट में बिजनेस हो रहा था, यहाँ पर चार डिजिट में अब बिजनेस हो रहा है, ठीक है। उसके साथ ही परसेंटेज वाइज देखिए कंपनी का जो सेल्स है दस परसेंट के हिसाब से बढ़ रहा है, लेकिन कंपनी का जो प्रॉफिट है सैंतालीस परसेंट के हिसाब से बढ़ रहा है। और आप लोगों को क्या चाहिए। उसके साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो सबसे पहले दिखाता हूँ प्रमोटर्स। प्रमोटर्स का स्टेक अच्छा खासा। एफ आई आई की मैं बात करता हूँ, एफ आई आई ने बहुत बड़ा स्टेक यहाँ पर बाइंग किया है, आप देख सकते हैं। और डोमेस्टिक इन्वेस्टर ने अपना जो स्टेक है वो कम किया है, ठीक है। मतलब फॉरेन इन्वेस्टर को यहाँ पर कुछ ना कुछ चीज़ें दिख रही है, तभी दोस्तों क्या किया है उन्होंने अपना जो स्टेक है वो अच्छी खासी कंडीशन में इंक्रीज किया है। तो हमारे लिए ये काफ़ी बढ़िया बात है। अब यहाँ पर आपको पचानवे परसेंट जो इस कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन है वो बहुत अच्छी दिखी होगी। बस क्यू टू का जो नंबर है वो थोड़ा सा ख़राब आया है, ठीक है। वो इसलिए ख़राब आया है कि कंपनी का जो ग्रॉस एनपीए है वो बढ़ गया है, प्रोविज़न जो है वो थोड़ा सा बढ़ गया है, बाकी और कोई भी दिक्कत नहीं है। तो हम किस कंपनी की बात करें, हम यहाँ पर आप देख सकते हैं बात करें दोस्तों Cholamandalam investment and finance company limited, मतलब दोस्तों ये एक नॉन एनबीएफसी है, ठीक है। और नॉन एनबीएफसी मतलब इसकी कैटेगरी के हिसाब से अगर हम यहाँ पर देखें तो BAJAJ FINANCE, Bajaj Finserv, SBI card, Bajaj holding और इस कंपनी का पाँचवें नंबर पे पायदान आता है, ठीक है। अट्ठावन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, BAJAJ FINANCE का चार लाख करोड़ का मार्केट कैप है। BAJAJ FINANCE का जो शेयर है ना, ठीक है, वो भी दो हज़ार मतलब सॉरी उन्नीस सौ निन्यानवे में पाँच रुपये में आया था, दो हज़ार नौ में, ठीक है, दो हज़ार नौ में पाँच रुपये था, लेकिन आज आप देख सकते हैं छः हज़ार आठ सौ रुपये का है। ये भी दोस्तों उन्नीस सौ निन्यानवे में आया था पाँच रुपये में, दो हज़ार नौ में ये भी पाँच रुपये का था, लेकिन इसका मार्केट कैप थोड़ा कम है, लेकिन इसका मार्केट कैप सॉरी इसका ज़्यादा है, इसका थोड़ा कम है, तो इसका शेयर का प्राइस सात सौ है। और एक्सपेक्टेशन हम कर रहे हैं कि जब इस कंपनी का ग्रोथ आगे होगा, ठीक है, तो इसका भी शेयर का प्राइस शायद ये हो सकता है, आज नहीं तो पाँच साल बाद या दस साल बाद तो ज़रूर होगा। क्योंकि देखिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर का क्या फोकस रहता है कि मैं किसी शेयर को तीन साल, पाँच साल, दस साल या पंद्रह साल होल्ड करूँ, ठीक है। दो हज़ार चार में Tcs दोस्तों एक आईपीओ के माध्यम से आया था, पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ का वो आईपीओ था, मात्र पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ का Tcs आया था पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ के हिसाब से, ठीक है। और आज Tcs की वैल्यू कितनी है दोस्तों, बारह लाख करोड़। कितनी? बारह लाख करोड़ रुपए। मतलब दो हज़ार चौबीस में उसको बीस साल कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है, दो हज़ार चौबीस में अभी अठारह साल कंप्लीट हो गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि अगर इतना लंबा टाइम फ्रेम कोई अगर होल्ड कर ले, इतना पैसेंस अगर रख ले कोई इन्वेस्टर, तो उसको कितना पैसा मिलेगा मार्केट से, ये आप देख सकते हैं। तो ये टॉप क्वालिटी कंपनी है। आज BAJAJ FINANCE का शेयर अड़सठ सौ रुपये का है। हो सकता है कि अगर कंपनी का मन हुआ कि हम इसको नहीं तोड़ेंगे, ठीक है, नहीं तोड़ेंगे मतलब नहीं तोड़ेंगे, तो ये अड़सठ हज़ार भी जा सकता है, ठीक है। बजाज फिनसर्व को तोड़ दिया है, तो यहाँ पर थोड़ा होप है कि आने वाले एक दो साल में शायद BAJAJ FINANCE का शेयर भी अगर दस हज़ार से ऊपर चले जाता है तो वो टूट जाएगा। ये होप लग ही है। क्यों? क्योंकि बजाज फिनसर्व का जो शेयर था वो टूट चुका है। अगर वो नहीं टूटता तो ये होप नहीं आती। तो यहाँ पर अब ये लग रहा है कि ये कंपनी का भी जो कंडीशन है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा वैसे ही दिख रहा है दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे फिर दो हज़ार नौ, और इसकी भी फंडामेंटल कंडीशन लगभग पंचानवे परसेंट सही दिख रही है हमें, ठीक है। तो यह हमें आगे कुछ ना कुछ पैसा तो ज़रूर बना के दे सकती है। तो ज़रूर आप दोस्तों इस कंपनी के ऊपर भी BAJAJ FINANCE के जैसे फोकस करिए, ठीक है, आपको काफ़ी पैसा ये कंपनी भी आगे बना के देगी। खैर मेरा काम है आपको अपडेट करना, एक सही रिसर्च रिपोर्ट निकाल के देना। मैंने निकाल के दिया, मैंने अपडेट दिया। अब आपका काम है कि आपको इन्वेस्टमेंट करना नहीं करना, आपका काम है और नॉलेज अर्न करना, देन उसके बाद जाके इन्वेस्टमेंट करना, ठीक है। आपका काम तो यहाँ पर बस ये रहता है कि वीडियो देखिए और वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पर से बेहतरीन वीडियो मैं आप लोगों तक लाता हूँ। तो थैंक यू दोस्तों।